Hey guys welcome back to my channel easy life with Varsha. तो आज आपके सामने एक ऐसी क्रीम लेकर आई हूँ मैं, जो मोस्टली सैलून्स में यूज़ होते हैं मोस्टली मेकअप आर्टिस्ट जो होती हैं, वो यूज़ करती हैं। तो वो कौन सी क्रीम है, उसके बारे में हम जानेंगे। बेसिकली क्या होता है, ये जो क्रीम होती है, ये मैट फिनिश देती है, इसमें प्राइमर और मॉइस्चराइजर दोनों मिक्स होता है। तो इसको हम कैसे अप्लाई करते हैं अपने फेस पे, इसकी प्राइस क्या है, ये दिखती कैसी है, सब कुछ जानेंगे इस क्रीम के बारे में इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक बार फिर से बोलना चाहूँगी कि अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। साथ ही साथ आप कौन से टॉपिक पे या आ, कौन सा ऐसा प्रोडक्ट है जिसका रिव्यू आप करवाना चाहते हैं या जिसके बारे में आप जानना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। मैं डेफिनेटली उसका रिव्यू लेकर आऊंगी आप सबके सामने। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो वो जो क्रीम है वो है ये ये है Embryolisse. Embryolisse के बारे में बहुत कम लोगों को पता होगा या जिन लोगों को पता होगा मोस्टली ये सैलून्स, जैसे कि मैंने बताया कि सैलून्स या फिर मेकअप आर्टिस्ट यूज करते हैं तो उन्हीं लोगों को इसके बारे में पता है, सबको नहीं पता होता है। क्रीम जो होती है इसकी कॉस्ट थोड़ी ज्यादा होती है और इसलिए हम डेली यूज में इसे अप्लाई यूज नहीं करते हैं, बट क्रीम काफी अच्छी है। अगर आप मेकअप से पहले इस क्रीम को लगाते हैं, जैसे कि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि उनका मेकअप काला हो जाता है या मेकअप फ्लॉलेस नहीं आता है, पैची हो जाता है, केकी हो जाता है, तो इस क्रीम के अप्लाई करने के बाद आप देखेंगे कि आपका जो मेकअप है बिल्कुल सैलून जैसा आएगा, पैची नहीं होगा, केकी नहीं होगा, बिल्कुल बस डिपेंड करता है कि आपकी स्किन कैसी है। तो ये जो क्रीम है वो कुछ इस तरह की है, पैकेजिंग इसकी इस तरह की आती है, इसके ऊपर एक पैकेट होता है जिसकी पैकेजिंग सेम ही होती है व्हाइट कलर में और सेम ऐसा Embryolisse लिखा होता है, बट वो अभी मेरे पास है नहीं, मैं ये मैं यूज कर रही हूँ। सो ये आप देख सकते हैं काफी हद तक खत्म भी हो चुकी है। तो इसका इसकी सेल्फ लाइफ है 225 और इसका जो प्राइस है वो इसमें मेंशन नहीं है। इसमें जैसा कि मैंने बताया कि ये आपके स्किन को नरिश करती है, मॉइस्चराइज करती है और ये जो प्राइमर है और प्राइमर और मॉइस्चराइजर दोनों का काम करती है, तो आपको इसको अप्लाई करने के बाद प्राइमर की जरूरत नहीं पड़ेगी। एज अ मॉइस्चराइजर और प्राइमर दोनों अप्लाई कर सकते हैं। ऑल स्किन टाइप है, सारे स्किन वाले इसे अप्लाई कर सकते हैं, बट इसमें लिखा हुआ है ऑल स्किन, लेकिन फिर भी मैं आपको बताना चाहूंगी कि अगर आपकी स्किन बहुत ज्यादा ड्राई है, डिहाइड्रेटेड है, डिहाइड्रेटेड स्किन आप समझ रहे हैं, स्किन काफी ऐसे ड्राई ड्राई वाइट वाइट खुरदरा खुरदरा सा हो जाता है स्किन पे, अगर उस तरह की स्किन है तो आप इसे अप्लाई ना करके आ, कोई हाइड्रेटिंग क्रीम अप्लाई कर सकते हैं। इसको भी उसके बाद कर सकते हैं, बट ऐसे स्किन पे करेंगे तो उतना मॉइस्चर ये आपको नहीं देगा। बट ऑल स्किन टाइप है, नॉर्मल स्किन वालों के लिए बहुत अच्छी है और हाइड्रेट भी रखती है ये स्किन को, बट नॉर्मल, बहुत ज्यादा पैची या ड्राई स्किन वाले के लिए नहीं है, हाइड्रेशन इसमें कम है। तो इस क्रीम के बारे में बताऊँ, इसकी क्वालिटी जैसे कि मैंने आपको बताया, देखिए ओपन करके दिखाती हूँ मैं। इसको आपको आपके फेस पे अप्लाई कर कैसे करना है वो मैं बताती हूँ। आपको इस तरीके से लेना है। इसको मॉइस्चराइजर या ऐसे मसाज क्रीम की तरह मसाज नहीं करना है जब भी आप अप्लाई करेंगे। नेक भी कवर करना है। <laughs> मैं आपको बता रही हूँ, वैसे तो आप सब मेकअप करते हैं, आपको पता ही होगा। तो इसको आपको, इसकी फ्रेग्रेंस बहुत ज़्यादा अच्छी है, बहुत आपको बहुत पसंद आएगी। इसको अप्लाई करने का तरीका है, इसको आपको स्किन पे सिर्फ़ लगाना है, मतलब मसाज नहीं करना है, लगाना है इस तरीके से। और इसको लगाने के बाद ही आप देखेंगे कि आपके स्किन पे काफी हद तक एक मैट फिनिश दे देती है ये, मैट लुक जैसे होता है, बहुत अच्छी सी फिनिश दे देती है। मैं अप्लाई करके आपको दिखा रही हूँ। इस तरीके से आपको सिर्फ लगा लेना है कि क्रीम जो है वो आपकी स्किन में अब्जॉर्ब हो जाए, ना कि इस तरीके से मॉइस्चराइजर की तरह आपको मसाज करना है, वैसे नहीं करना है। क्योंकि इस क्रीम क्रीम के लगाने के बाद ही तुरंत काफी हद तक स्किन जो है वो हाइड्रेटेड दिखती है, मॉइस्चराइज दिखती है, प्रोन फ्री दिखती है, मतलब प्रोन्स वगैरह जो है वो गायब हो जाते हैं। आप देखिए फिनिश देख रहे हैं इसकी, बिल्कुल मैट फिनिश देता है ये। और जब इसके ऊपर आप मेकअप करेंगे तो आपका मेकअप जो है वो बिल्कुल फ्लॉलेस लगेगा, बिल्कुल ग्लॉसी लगेगा, पैची केकी बिल्कुल भी नहीं होगा। आप हाइड्रेशन देख सकते हैं कितना ज़्यादा है भर भर के। ज़्यादातर जो भी सैलून्स वगैरह में अप्लाई करते हैं वो लोग यही क्रीम अप्लाई करते हैं। और खुशबू तो बहुत ही अच्छी है। तो आप देख सकते हैं किस तरीके का फिनिश दिया है इस क्रीम ने। तो ये है Embryolisse, इस तरह का अगर आप परचेज करना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं। मुझे नहीं लगता कि अमेज़न वगैरह पे मिलेगी, नायका पे अवेलेबल है, आपने नायका से ले सकते हैं, या फिर आपको पर्टिकुलर किसी कॉस्मेटिक शॉप से लेना होगा जहां पर आ, सारे ब्रांड्स जो हैं अवेलेबल हो, वहां पे ये मिलेगी। अमेज़न वगैरह पे मुझे नहीं लगता कि मिलेगी, मैंने सर्च नहीं किया, आप एक बार चेक कर सकते हैं अगर आपको चाहिए तो। डेली यूज में भी अप्लाई कर सकते हैं, पर क्या है कि कॉस्ट इसकी काफ़ी है, इसमें मेंशन नहीं है, मैं आपको बता दूंगी, थोड़ी कॉस्टली है, पर क्रीम काफ़ी अच्छी है, आप चाहें तो यूज़ कर सकते हैं। जैसा कि कई बार बोलते हैं कि हाँ, ऐसी कौन सी क्रीम, ऐसा क्या वो लोग अप्लाई करते हैं बेस के लिए कि उनका मेकअप जो है बिल्कुल फ्लॉलेस आता है, बिल्कुल ग्लॉसी आता है, बिल्कुल पैची नहीं होता है। तो ऐसी ही कुछ चीज़ें हैं, ऐसे ही कुछ टिप्स हैं जो वो फॉलो करते हैं, कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जिनको हम रेगुलर बेसिस पे हमें नहीं पता होता है। तो अगर ऐसी भी चीज़ों को आप जानना चाहते हैं कि वो लोग क्या इस्तेमाल करते हैं, मेकअप का बेस कैसे बनाते हैं, वो सारी चीज़ें लाऊंगी मैं अपने इस चैनल पर।
आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कीजिएगा और मुझे कमेंट कीजिएगा अगर आप भी जानना चाहते हैं सारे प्रोडक्ट्स की किस तरीके से सैलून वाले क्या यूज़ करते हैं कि उनका मेकअप बाकी लोगों से डिफरेंट होता है। तो पार्लर के सीक्रेट्स जानने के लिए इस चैनल को फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, सॉरी फॉलो करना है तो मेरे इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं आप, Easy Life with Varsha, वहाँ पे भी अच्छे अच्छे वीडियोस मैं आप सबके लिए लाते रहती हूँ, तो आप मुझे फॉलो कर सकते हैं Easy Life with Varsha Instagram पे। और मेकअप के सीक्रेट्स जानने के लिए, सैलून्स के सीक्रेट्स जानने के लिए आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं अगर आपको पसंद आए और आप जानना चाहते हैं तो। ऐसे काफी सारे जो भी चीजें आप जानना चाहते हैं आप मुझे कमेंट कर सकते हैं और डेली बेसिस पे मैं आप चीजें लाते रहूंगी आप सबको बताने के लिए। तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। जब आप लाइक सॉरी जब आप लाइक करते हैं तो मुझे अप्रिशिएशन मिलता है, मुझे लगता है कि हाँ भाई आपको जरूरत है, आप जानना चाहते हैं, तो मैं और ज्यादा वीडियोस लेकर आऊंगी। तो होप कि आप सबको वीडियो पसंद आया होगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।